प्यारे विद्यार्थियों, आज का टॉपिक है मैक्स वेबर की प्रमुख कृतियाँ। मैक्स वेबर की सभी रचनाएँ जर्मन भाषा में लिखी हुई हैं, जिनका अंग्रेजी में अनुवाद अनेक विद्वानों के द्वारा किया गया है। वेबर की रचनाएँ उनके अद्वितीय बौद्धिक व्यक्तित्व की परिचायक हैं। भौतिक शास्त्र में जो स्थान न्यूटन और आइंस्टीन का है, अर्थशास्त्र में जो स्थान मार्शल एवं कीन्स का है, मानव शास्त्र में जो स्थान मेलिनोस्की एवं रेडक्लिफ ब्राउन का है, वही स्थान समाजशास्त्र में मैक्स वेबर को प्राप्त है। हम यहाँ मैक्स वेबर की कुछ प्रमुख कृतियाँ का विवरण प्रस्तुत करने करेंगे, तो प्यारे विद्यार्थियों आप उसको समझने का प्रयास करना। नंबर एक, पहली कृति सबसे इम्पोर्टेंट है जिस पर मार्क्स की विचारधारा आधारित है। पहला, the Protestant ethic and spirit of capitalism. Weber की यह सर्वाधिक महत्वपूर्ण कृति मानी जाती है, जिसका प्रकाशन 1906 में हुआ। पार्सन्स ने इसका अनुवाद जर्मन भाषा से अंग्रेजी में किया। इस पुस्तक में वेबर ने यूरोपीय एवं अमेरिकन समाज के अपने गहन अध्ययन और अनुभव को संजोया है। 19वीं सदी में औद्योगिक क्रांति के कारण आधुनिक पूंजीवाद जन्म ले चुका था। इसी पूंजीवाद व्यवस्था ने प्राचीन ग्रामीण अर्थव्यवस्था को नष्ट कर दिया था। इसी समय यूरोप में मार्क्स के धर्म विरोधी विचारों ने भी हलचल पैदा कर दे कर रखी थी। वेबर ने अपनी इस रचना में पूंजीवाद और धर्म इन दो प्रमुख मुद्दों पर विवेक सम्मत विचार व्यक्त किए तथा इन दोनों के पारस्परिक संबंधों का विश्लेषण किया। उनका मत है कि आधुनिक पूंजीवाद को जन्म देने में प्रोटेस्टेंट धर्म में पाई जाने वाली आचार संहिता का विशेष योगदान रहा है। यही कारण है कि जब यूरोप में रोमन कैथोलिक धर्म प्रचलित था तो आधुनिक पूंजीवाद नहीं पनप सका। उन्होंने दुनिया के छह महान धर्मों का अध्ययन किया, जिसमें हिंदू, बौद्ध, ईसाई, इस्लाम, कन्फ्यूशियसन एवं यहूदी का अध्ययन करके यह बताया कि धर्मों के आचार आधुनिक पूंजीवाद के पक्ष में नहीं है, केवल प्रोटेस्टेंट धर्म में ही वे बातें हैं जैसे कार्य ही पूजा है, एक पैसा बचाना एक पैसा कमाना है, धन से धन कमाया जाता है आदि, जो पूंजीवादी के विकास में योग देती है। धर्म को उन्होंने सामाजिक परिवर्तन के एक वेरिएबल के रूप में स्वीकार किया है।
नंबर दो, धर्म का समाजशास्त्र, इस कृति का अनुवाद गर्थ एवं मार्टिनडेल ने जर्मन भाषा से अंग्रेजी में किया। दुर्भाग्यवश उनकी यह कृति उनके जीवन काल में पूरी नहीं हुई थी। इस कृति में उन्होंने हिंदू धर्म, चीनी धर्म तथा यहूदी धर्मों एवं आर्थिक व्यवस्था के बीच संबंधों का उल्लेख है। उनकी इस कृति को तीन अलग अलग ग्रंथों में उनकी मृत्यु के बाद प्रकाशित करवाया गया है। नंबर एक, Hindu, the Hindu social system. दो, the religion of China. Number तीन, द एनिशियंट जुडाइज्म. अब है तीसरी कृति, the theory of social and economic organisation. Weber की इस कृति का जर्मन भाषा से अंग्रेजी में अनुवाद हेंडरसन तथा पार्सन्स ने किया। सन उन्नीस सौ सैंतालीस में इसे प्रकाशित करवाया गया। यह पुस्तक मूल जर्मन भाषा में के नाम से लिखी गई थी तथा वेबर ने इसमें अपने समकालीन प्रमुख समाजशास्त्रियों के कुछ निबंधों का संकलन करने की योजना बनाई थी। इस पुस्तक के द्वितीय खंड में वेबर ने sociology of religion, economic sociology, sociology of social and political communities, sociology of law, sociology of domination, political sociology, sociology of market आदि अध्यायों की रचना की थी। नंबर चार, एसेज इन Sociology. इस कृति का जर्मन भाषा से अंग्रेजी में अनुवाद गर्थ मिल ने किया और सन 1946 में इसे प्रकाशित कराई। इस पुस्तक में वेबर द्वारा धर्म के समाजशास्त्र एवं अन्य विषयों पर लिखे गए निबंधों का संकलन है। नंबर पाँच, the methodology of social sciences. Weber की इस कृति का अनुवाद सील्स तथा फिंच ने किया और सन 1946 में इसे प्रकाशित करवाई। वेबर समाजशास्त्र को एक स्वतंत्र एवं पृथक विज्ञान का दर्जा दिलाना चाहते थे। इस संदर्भ में उन्होंने कई समाजशास्त्री लेखों द्वारा समाजशास्त्रीय अध्ययनों को वैज्ञानिक आधार पर प्रस्तुत किया। प्रस्तुत कृति में इन्हीं सभी लेखों का संपादन वेबर ने किया। वेबर की कुछ प्रमुख कृतियाँ और हैं। वेबर के अन्य रचनाओं में general economic history, the city, the national and social foundation of museum music आदि भी प्रमुख रचनाएँ हैं। द सिटी का लेखन वेबर ने 1911 से 1913 के बीच में किया, जिसका प्रकाशन उसकी मृत्यु के बाद 1921 में उनकी पत्नी मेरियन ने करवाया। इसमें वेबर ने पाश्चात्य नगरों के ऐतिहासिक विकास में महत्व का उल्लेख किया तथा नगर की सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक, प्रशासनिक एवं वैधानिक व्याख्या प्रस्तुत की। इनके अतिरिक्त वेबर के कुछ निबंधों का संग्रह दो और पुस्तकों में किया गया। From Max Weber essays in sociology 1946, Max Weber in the methodology of the social sciences 1946। अब हम समाजशास्त्र के विकास में वेबर का क्या योगदान है, उसका संक्षिप्त मैं यहाँ समझाने का प्रयास करूँगा। तो प्यारे विद्यार्थियों, मैक्स वेबर एक प्रकार के समाजशास्त्र के पथ प्रदर्शकों में इसका नाम सबसे आगे आता है। वेबर ने जो कुछ भी साहित्य रचा, रेमंड एरा ने उनकी विषय वस्तु के आधार पर चार भागों में वर्गीकृत किया। मैथोडोलॉजी, पद्धति शास्त्र, आलोचना और दर्शन शास्त्र से संबंधित अध्ययन, ऐतिहासिक कृतियाँ, धर्म के समाजशास्त्र से संबंधित अध्ययन और अर्थशास्त्र और समाज से संबंधित कृतियाँ। वेबर का समाजशास्त्र के योगदान में सबसे पहले उसका एक सबसे महत्वपूर्ण सिद्धांत है सामाजिक क्रिया का सिद्धांत। वेबर सामाजिक क्रिया को समाजशास्त्र के केंद्रीय अध्ययन वस्तु मानते हैं। उनके अनुसार समाजशास्त्र वह विज्ञान है जो सामाजिक क्रिया का अर्थपूर्ण बोध कराने का प्रयत्न करता है। वेबर सामाजिक क्रिया को ऐसी क्रिया मानते हैं जो दूसरे व्यक्तियों के भूतकाल, वर्तमान या भावी व्यवहार द्वारा प्रभावित हो सकती है। वेबर ने चार प्रकार की क्रियाओं का उल्लेख किया। तार्किक क्रिया, नंबर दो मूल्यांकनात्मक क्रिया, नंबर तीन प्रभावात्मक क्रिया और चार है परंपरात्मक क्रिया। तार्किक क्रिया उसे कहा जाता है जो जिसका चयन सचेत और योजनाबद्ध रूप से लक्ष्य तथा साधनों को ध्यान में रखकर किया जाता है। मूल्यांकन क्रिया उसे कहा जाता है जिसके पीछे तर्क नहीं वरन धर्म, नैतिकता, कलात्मक या आदर्शात्मक आधार होते हैं। प्रभावात्मक क्रिया जो संवेगों या भावात्मक दशाओं से प्रभावित होकर की जाती है। परंपरात्मक क्रिया जिनका संबंध परंपराओं से होता है। इसके बाद नौकरशाही की अवधारणा भी समाजशास्त्र के लिए इसकी प्रमुख देन थी। बे, मैक्स वेबर ने नौकरशाही का आदर्श प्रारूप प्रस्तुत किया। उन्होंने नौकरशाही की विशेषताओं, उत्पत्ति एवं कार्यों का सुव्यवस्थित विचार व्यक्त किया। आपने आधुनिक प्रशासनिक व्यवस्था एवं पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में नौकरशाही को महत्वपूर्ण व्यवस्था के रूप में स्वीकार किया। नौकरशाही प्रशासन का एक ऐसा तरीका है जिनमें कार्यों का स्पष्ट रूप से विभेदीकरण पाया जाता है। यह तार्किक और विवेकशील नियमों पर आधारित होती है, जिसमें लिखित नियम होते हैं तथा अधिकार, सत्ता और दायित्वों का संस्तरणात्मक विभाजन पाया जाता है। नौकरशाही में विभिन्न व्यक्तियों के कार्यों में समन्वय स्थापित किया जाता है। इसके बाद आदर्श प्रारूप के उदाहरण। मैक्स वेबर के पद्धति शास्त्र के एक प्रमुख अंग आदर्श प्रारूप है। आपने सामाजिक वास्तविकता को समझने के लिए इस अवधारणा का प्रयोग किया। इसके बाद सत्ता की अवधारणा। मैक्स वेबर ने सत्ता के संदर्भ में महत्वपूर्ण विचार व्यक्त किए। आप वैध शक्ति को सत्ता कहते हैं। आपने सत्ता के तीन प्रकार बताए, वैधानिक सत्ता, परंपरात्मक सत्ता और चमत्कारिक सत्ता। इसके बाद सामाजिक वर्ग और परिस्थिति। वेबर ने सामाजिक वर्ग की व्याख्या सामाजिक एवं आर्थिक आधार पर की। वे वर्ग को सामाजिक व्यवस्था का अंग मानते हैं। वेबर मानते हैं कि वर्ग एक विशिष्ट परिस्थितियों भी उत्पन्न करते हैं जिनमें से वे वर्ग निवास करते हैं। वेबर कहते हैं कि जिन लोगों के पास न तो कोई संपत्ति होती है और जिन्हें वस्तुएं एवं सेवाओं को प्राप्त करने के कोई अवसर प्राप्त नहीं होते हैं, जैसे गुलाम, उन्हें वर्ग न कहकर परिस्थिति समूह कहना चाहिए। इसके बाद पद्धति शास्त्र, समाजशास्त्रीय अध्ययन में वेबर का पद्धति शास्त्र उनके महत्वपूर्ण देन है। वेबर ने प्राकृतिक विज्ञान एवं समाजशास्त्र में प्राकृतिक एवं सामाजिक घटनाओं के आधार पर भेद किया और प्राकृतिक घटना न तो अर्थपूर्ण होती है और न ही उनका कोई उद्देश्य भी होता है, जबकि सामाजिक क्रिया अर्थपूर्ण एवं उद्देश्यपूर्ण होती है। वेबर समाजशास्त्र में सामाजिक क्रिया में अर्थपूर्ण अध्ययन को सम्मिलित करते हैं। इसके बाद धर्म का समाजशास्त्र, वेबर के सर्वाधिक महत्वपूर्ण देन धर्म का समाजशास्त्र, जिन्होंने विश्व के छह महान धर्मों का अध्ययन किया गया था। धन्यवाद छात्रों, जय हिंद।